आसाम की ओर से काफ़ी बड़ी अपडेट आ रही है। जी हाँ, आसाम ने जो है एक जिले से दूसरे जिले में आने जाने के लिए काफ़ी ज़्यादा पाबंदियां, रिस्ट्रिक्शन लगा दिए हैं जो आपके 21 मई से लागू होने जा रहे हैं। आप कह सकते हो ये लॉकडाउन जैसी ही पाबंदियां हैं, लेकिन ये है कि आप जो है लॉकडाउन जो है अगर आप दूसरे जिले के अंदर कार्य करोगे तो पूरी तरह से पाबंदी रहेगी। आप अपने जिले के अंदर ही रहकर जो भी कुछ कार्य करना चाहते हो तब उस कार्य को करिएगा, बट अपने जिले के अंदर ही आपको रहना पड़ेगा। तो देखिएगा ये पाबंदियां इसलिए लगाई जा रही हैं कि लोग बाग जो हैं इस कोविड नाइन्टीन सिचुएशन के अंदर भी एक जिले से दूसरे जिले में काफ़ी जोरों से आवाजाही कर रहे हैं और इसको कंट्रोल करने के लिए राज्य सरकार ने ये फैसला लिया है कि हम कुछ गाइडलाइंस रिलीज़ कर रहे हैं। आपदा प्रबंधन कमेटी ने जो रिलीज़ करी हैं, जो आपकी पाँच बजे सुबह और इक्कीस मई को लागू हो जाएंगी। तो यहाँ पर देखिएगा इन्होंने साफ साफ लिखा है, जो व्यक्ति या ट्रांसपोर्ट सर्विस के माध्यम से किसी जिले के अंदर आना चाह रहे हैं, आसाम के किसी भी जिले के अंदर, ठीक है, दूसरे जिले से आप आसाम के किसी दूसरे जिले में आवाजाही कर रहे हो तो पंद्रह दिन तक के लिए रोक लगा दी है और आपका ये पंद्रह दिन स्टार्ट हो जाएंगे 21 मई से, ठीक है। तो 21 मई से सुबह पाँच बजे आपका ये हमारी लॉकडाउन एक ज़िले से दूसरे ज़िले में आने जाने पर पाबंदी लागू हो जाएगी लॉकडाउन जैसी। तो केवल इन लोगों को छूट मिलेगी और इन सेवाओं के लिए छूट मिलेगी। तो वो कौन सी सेवाएं हैं, लोग हैं, तो मैं आपको बता दूं। देखिएगा जो फ्रंट लाइन वर्क है ना, जो कोविड नाइन्टीन से जुड़ी हुई ड्यूटी कर रहे हैं, वो उनको छूट मिलेगी एक जिले से दूसरे जिले में आने जाने के लिए। जो इमरजेंसी सर्विस है, हेल्थ केयर वगैरह में लगे हुए हैं, ठीक है, उसमें लगे हुए हैं, आप हॉस्पिटल वगैरह में लगे हुए हो, मेडिकल वगैरह फैसिलिटी वगैरह है, सिविल डिफेंस है, फायर ब्रिगेड है, पुलिस है, इमरजेंसी सेवा है, ठीक है, स्वच्छता अभियान है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट में आप लगे हुए हो या फ्लाइट या एयरपोर्ट वगैरह पे या रेलवे बस वगैरह पे, क्यों रेल बस और एयरपोर्ट वगैरह सर्विस हमारी चालू रहेगी और उसमें जो कर्मचारी वगैरह हैं वो अगर आना जाना चाहें तो वो आप आवाजाही कर सकते हैं, ठीक है। और वहीं सी एफ एस और I S D वगैरह जितने भी हैं, कार्गो हैं और टिकटिंग के रिगार्डिंग जितने भी हैं, और एन आई सी, एन सी सी और पी एच ई, इनको भी पूरी तरह से आवाजाही की इजाज़त होगी, बट आपको अपना I card दिखाना होगा। और वहीं देखिएगा बात करें जितने भी कोर्ट हैं हमारे, कोर्ट के रिगार्डिंग जितने भी हमारे ऑफिसर हैं और जितने भी हमारे उससे जुड़े हुए लोग हैं, उनको भी आने जाने की इजाज़त होगी एक ज़िले से दूसरे ज़िले में। प्रेग्नेंट महिलाओं को भी आने जाने की इजाज़त होगी, वो मेडिकल हेल्थ सर्विस के लिए जा रही हैं। जो एयरपोर्ट और रेलवे स्टेशन या हमारे I S B T का अगर आप यूज करना चाहते हो तो आप जो है यूज कर सकते हो। एक ज़िले से दूसरे ज़िले में आने जाने के लिए आपको इजाज़त होगी। एयरपोर्ट या रेलवे या आप बस I S B T का यूज करके आवाजाही करना चाहते हो तो आपको अनुमति होगी, बट आपके पास वैलिड टिकट होना चाहिए, जो आपका डॉक्यूमेंट है वो होना चाहिए। मान के चलिए भाई आप एयरपोर्ट पे आ गए, ठीक है, और एयरपोर्ट पे आने के लिए आपको बस तो पकड़नी पड़ेगी ना घर पे जाने के लिए, तो बस आने के लिए बस आपको मिल जाएगी और बस में बैठने के लिए आपको भी टिकट दिखाना होगा कि मैं इस स्थान से आ रहा हूँ, ठीक है।
और देखिएगा movement of officers and related of functions office जितने भी देखिएगा हमारे वो लोग हैं जो मतलब कि नौकरी करते हैं, संवैधानिक रूप से किसी भी कार्य पर पदस्थ हैं, तो उनको कहा जा रहा है कि आप जो है अपना कार्य करते रहेंगे, वो, वो अपना वैलिड आई कार्ड दिखाकर आवाजाही करेंगे। मीडिया को भी पूरी तरह से आने जाने की इजाज़त होगी। वहीं बात करें जितने भी हमारे नॉन इसेंशियल और इसेंशियल ज़रूरी और गैर ज़रूरी काम के लिए राज्य के अंदर आ रहे हैं, ठीक है, जो भी लोग राज्य के अंदर आ रहे हैं तो उसके लिए आपको सेपरेट परमिशन के लिए यहाँ पर कह रखा है कि आपको e pass will be required for such movement, कि आपको अगर अपना आवाजाही करनी है जब आप राज्य के अंदर आओगे तो उसके लिए कह रखा है कि आपको ई पास ज़रूरी है और ई पास आपको बनवाना पड़ेगा, ठीक है जी, इस बात का विशेषकर ध्यान रखिएगा। और देखिएगा यहाँ पर जो है अगला पॉइंट बताया गया है कि ये जो हम मैं आपको बताऊंगा कि कमर्शियल और हमारे जो वो लोग हैं जो संस्थान वगैरह में जितने ऑफिस वगैरह हैं हमारे सरकार से जुड़े हुए और प्राइवेट वगैरह, ये खुलेंगे किस प्रकार, कौन से खुलेंगे इनको बताया गया है और किस सर्विस के लिए आप आवाजाही कर सकते हो वो यहाँ पर बताया। यदि देखिएगा दोस्तों आप जो है दुकान पर जा रहे हो, जैसे फूड की दुकान है, ग्रोसरीज है, फ्रूट है और वेजिटेबल है, डेयरी है, दूध है, ठीक है, मीट की दुकानें हैं, फिश मछली की दुकानें हैं और एनिमल फीडर फूडर की दुकानें हैं, फार्मास्यूटिकल्स हैं, आपका मेडिकल की दुकानें हैं, मेडिकल इक्विपमेंट की दुकानें हैं, आप तो आप इन पे आवाजाही कर सकते हो, आपको इजाज़त होगी एक ज़िले से दूसरे ज़िले में जाने के लिए पंद्रह दिन तक। और बैंक इंश्योरेंस ऑफिसर जितने भी हैं और एटीएम सर्विस चालू रहेगी, इसलिए आप आवाजाही कर सकते हो बैंक इंश्योरेंस एटीएम वगैरह के रिगार्डिंग। जितने भी internet service, broadcasting, cable TV और IT और IT service वगैरह वाले लोग हैं, इनको भी आने जाने की इजाज़त होगी। और petrol pump, LPG, CNG, petrol storage outlet वगैरह के रिगार्डिंग भी आप आवाजाही कर सकते हो एक ज़िले से दूसरे ज़िले में। वहीं बात करें cold storage, ware housing service हमारी चालू रहेगी और ठीक है, इनको भी अनुमति है। और प्राइवेट सिक्योरिटी सर्विस इनको भी अनुमति है, जो मैन्युफैक्चर कर रहे हैं ज़रूरी वस्तुओं का, उनके लिए भी आवाजाही को इजाज़त होगी। और कोविड नाइन्टीन के लिए जो टीका लगवाने जा रहे हैं उनको भी आवाजाही में इजाज़त होगी, आप आवाजाही कर सकते हो। वहीं देखिएगा बात करें जो लोग हमारे इलेक्शन रिलेटेड वर्क कर रहे हैं गवर्नमेंट अथॉरिटी के द्वारा, प्राइवेट एंटरप्राइजेस जितने भी हैं, एनी पॉलिटिकल पार्टी वगैरह एंगेज, मतलब यहाँ पर कहा गया है कि वो हमारा जो है पूरी तरह से जो पर्सन है वो भी हमारा मतलब कि अपना कार्य अपनी मंजूरी से करते रहेंगे, जो भी उनके तहत हमारी गाइडलाइंस हैं। ओके, आपके पास अपना I card होना चाहिए। और देखिएगा यहाँ पर आगे बता रखा है जो हमारे कर्मचारी हैं और जो हमारे वन विभाग वगैरह में और जलवायु परिवर्तन डिपार्टमेंट में और जंगल वगैरह के डिपार्टमेंट में किसी ड्यूटी के दौरान लगे हुए हैं, कैसी भी ड्यूटी हो सकती है, तो उसके लिए रिगार्डिंग भी आपको वैलिड आई कार्ड दिखाकर ही आने जाने की इजाज़त होगी। और देखिएगा जो हमारे मेंटेनेंस ऑफ एग्रीकल्चर मतलब कि जितने भी हमारे कृषि से जुड़े हुए उत्पाद वगैरह हैं और उनसे जुड़े हुए जितनी भी सर्विस वगैरह है, इनको भी आने जाने की इजाज़त होगी आपूर्ति करने के लिए। और एफसीआई जो हमारा संस्थान है ज़रूरी सेवाओं से जुड़ा हुआ, तो इनके लिए भी आवाजाही की इजाज़त होगी जो ज़रूरी सेवाओं के लिए आवाजाही कर रहे हैं लोग, ठीक है। और देखिएगा यहाँ पर मैं आपको बता दूँ मेडिकल पर्सनल हैं, नर्स हैं, पैरामेडिकल स्टाफ है, हॉस्पिटल सपोर्ट सर्विस है, इनको भी आवाजाही करने की इजाज़त होगी एक ज़िले से दूसरे ज़िले में। अगर देखिएगा आप जो है एयर ट्रैफिक के माध्यम से, या मैं यूँ कहूँ रेलवे पैसेंजर हो या गुड्स ट्रेन है, और shall be continue to operate, ठीक है, इनको भी आने जाने की इजाज़त होगी पूरी तरह से कि कोई भी आपका फ्लाइट है या रेलवे पैसेंजर है, एक रेल दूसरे ज़िले में आवाजाही आसानी से कर सकती है, इसमें क्लियर करके लिख रखा है। इसलिए वैसे तो ये सर्विस चालू ही रहती है, और लेकिन यहाँ पर आगे बता रखा है जो गवर्नमेंट और सेमी गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं जितने भी, और रैंक हैं, ड्यूटी सेक्रे डिप्टी सेक्रेटरी लेवल के रैंक के अधिकारी हैं, सीनियर एग्जीक्यूटिव हैं और नॉन गवर्नमेंट सेक्टर के जो हमारे हैं सपोर्ट स्टाफ इमरजेंसी और एसेंशियल वर्क के रिगार्डिंग ही आपको मंजूरी है एक ज़िले से दूसरे ज़िले में आवाजाही करने की। ओके, और मेडिसिन के रिगार्डिंग जितने भी आपूर्ति हो रही है मेडिकल वगैरह के लिए ट्रक से या कोई भी बस वगैरह से कोई आप सैन्य सामान वगैरह को लेके जा रहे हैं मेडिकल के रिगार्डिंग, तो उनको आवाजाही की इजाज़त होगी, ठीक है। तो दोस्तों यही थी पूरी हमारी। और जो हमारा देखिएगा जो हमारा सामान को आवाजाही कर रहे हैं, सामान को लेके जा रहे हैं एक स्थान से दूसरे स्थान पे ट्रक वगैरह के अंदर, तो उनको भी इजाज़त होगी, ठीक है। और यहाँ पर बता रखा है कि अगर आप देखिएगा दोस्तों इसका उल्लंघन करोगे तो आपके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। ओके, और इमरजेंसी पर्पज़ से ही आप अपना बाहर निकलिएगा, अन्यथा आप बाहर ना निकलें। एक ज़िले से दूसरे ज़िले के अंदर पूरी तरह से पाबंदी है आने जाने के लिए। तो यही थी पूरी पाबंदियां आसाम सरकार ने जो लगाई हैं हमारी 21 मई से 15 दिन तक के लिए हमारे एक ज़िले से दूसरे ज़िले में आने जाने पर किनको छूट मिली है, और इनके अलावा सभी पर हमारी पाबंदियाँ रहेंगी। तो यही थी पूरी गाइडलाइंस। चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो अगर वीडियो थोड़ी बहुत हेल्पफुल रही हो तो। Thank you so much.